कि प्यारे बच्चों आज हम लोग कोशन लेने जा रहे हैं नीट के ठीक है जो नीट के पिछले साल माया हुआ मिक्स कोशन लेंगे प्रिविए सर के मुकोसेस करेंगे जादा जादा नीट के हो एक दो चारे दर्दे से हो जाता है तो इस कम प्लेटी ओके पहला कोशन नीट 2016 2016 दोजार सोल लगा है 2016 ठीक है कह रहा है एन एलेक्रिक डाइपोल इस प्लेस्ट एट एंगल 30 डिगरी विद एलेक्रिक फिल्ड इंटेंसिटी तो इंटो 10 की पाउर 5 इट एक्सपिरियंस अट टोर्क इकल टो 4 न्यूटन मेटर कहाँगा चार्ज ले डायपोल इस दायपोल लेंथ इस इस तो सेंटिमिटर इस आपको याद होगा टोर्क का जो फोर्मूला होता था तोर्क होता था हमारा P крस E और फिर बोल सकते हैं पी क्या होताता था अभी एंगल कितना ते रखा 30 degree ठीक है तो कहा है बई डाइपोल एक्टर फिल्डो इसके बीश का एंगल पूछ रहा है तो आपका देर रखा है 30 साफ साफ लेखा हुआ है तो प्यार वच्छे टोर्क कितना देर रखा फॉर न्यूटन मीटर पी की वैल्यू पी क्या होता है सा चार्ज इन्टू चार्ज इन्टू लेंथ बिटून लेम होता है क्यों इन्टू टू एल होता है और टू एल होता क्या है इसमें कनफ्यूज नहीं होना है क्या दोनों चार्ज के बीच के डिस्टेंस तो इसने चार्ज के बीच में डिस्टेंस डाइपोल लेंथ दे रख्या टू सें और आपका एलेक्टर फिल्ड और साइन थर्टी ठीक है तो 4 will be equal to charge की विल्ड मुझे calculate कर नहीं यह जो value है यह L की value ने 2L ही है याद कीजिए मैंने आपको बता है डाइपॉल के बीच में दोनों charge के बीच का distance है उस यह कॉम 2L लेगे तो मतलब कितमा दे रखा तो 2 से 2 मर गया है ठीक है ओके सर तो प्यारा बच्चा 2 से 2 मर गया और 10 की पार क्या बचता है इधर बचेगा Q into 2 बलकुल सर इंटू 10 की पार माइस टू 10 की पार प्लस 5 10 की पार प्लस का 3 बचेगा बस solve कर लिजे चार्ज के इकवल टू कितमा जाएगा यह सारा उठके 4 के अब डिवाइडन पोचेगा 4 उपर है इसके निचे तो 2 into 10 की पार 3 2 से 2 के इतना आ गया है 2 into 10 की पार माइस 3 कुलांग और 2 into 10 की पार माइस 3 का उल सकता है 2 मिली कुलांग 2 मिली कुलांग सो प्रेक्ट आंसर इस बीफ और गोंग रहे है नोट डाउन कीजिए फिर बढ़ते हैं नेक्स कोशन की तरह 2 into 10 की पावर माइस 3 ओके यह नेक्स कोशन है जो कि आपका 2015 नीत यह AI-PMT का ही है उसना आया हूआ है कहरा है एक गोसन सर्फेसे इस इन फोर्म फ़र्वक्र सक्षर्ण एर्या पाई A स्कॉर्ण L is immersed in a uniform electric field uniform electric field सभाल कर kosher सभाल कर E, with the cylinder x is parallel to the field the flux phi of the electric field through closed surface is डाराम प्रो कर लेते हैं शंपेजर में इल्ए अपने सिलेंडर लेकर आप और यहां पर पतका दिया ऐसे मन लोई खेल ओन सिले एक्सिस पेर्लेल टो भी एक्ट्र फिल्ड मतलब ऐसा आपका इलेक्ट्र फिल्ड है और इसके इंदर आपने एक स्लेंडर पटकती है यह रहा है कि अच्छे के बिट्टा अंसर है यह समास्तर जी बिल्कूल सही बात है यहां तक तो तो प्यारा बच्चा अगर मैं इसको कहा था फ्लक्स होता है यह दोट डियस लिखिए लिख सकते हैं और क्या रहता है क्यों पॉन एप्सम टोटल चार्ज इंख्लोश ट्यॉइड वर एपसम यह होता है हां सर यह होता है क्या कोई चार्ज एंख्लोश हो रहा इसके अंदर कि नहीं सरे कोई नहीं तूसरी बात ऐसे खी नहीं सोच पार तो यहां से यापका टो कितने हां से atrás कि यहां से इंटनी ही बाहर भी निकल कि emoji और भी तीसा करिकते हों डिखना है कि पत्ता किसका area vector आप किदर draw करेंगे तो प्यारा बच्चा area vector will be, अगर इस surface को देखूँ तो इसका area vector किदर इधर इस surface को देखूँ तो इसका area vector किदर इधर अगर आपको वही याद करके करना है, phi equal to e dot a ही अगर आपको याद है, e dot ds या e dot a, जैसे आपको लिखना है उससे भी गर आप सोचो, तो दोनो area बराबर हा के न, बिलिकुल से दोनो area बराबर, एक का vector इधर एक का vector इधर, यहाँ पर यहाँ पर इन दोनों के बीच में अंगल कितना होगा आपका होगा से 0 degree, मतलब e a हो जाएगा, e a cos 0 यहाँ पर कितना होगा, 180 degree यहाँ पर कितना हो जागा flux e a cos 180 मतलब minus e a मतलब यहाँ पर plus का e a net flux कितना आपका, यह plus यह minus, अभी भी 0 किसी भी तरह से सोच लेजिए, कोई सा भी जो आपको appropriate तरीका लगता आप, उससे सोचे, जो आपका exam में याद आ जाए, तो answer रहना आ जाना है, 0 ठीक है, मेरे खाल से बात समझ में आ गई है इसे no down कीजिए, फिर बढ़ता है next question के तरह next question आपका NEET AI PMPT कहिए, 2012 का है ठीक है, शायद यही question J में भी आचुका है एक बार, as I guess सुनिये, what is the flux through a cube of side A if a point charge Q is placed at one of its corner cube के corner पर रखा हुआ है एक charge ठीक है, थोड़ा सा इसको आपको imagine करना है चीज़ों को थोड़ा सा नरपस cube नहीं है, कुछ मैं आपको दिखाता है दर्वाइस तो सुनिये बटा, यहाँ पर रखा हुआ है charge, एक चलो cube कुछ ऐसी होगी यह पीछे का हिस्सा है एक ही point charge है, single point charge वो कहीं भी, किसी भी एक पोने पर मान लीजिए, मैं मान लूँ इस पीछे वाले corner पर, जो line बनाया है मैंने, यह पीछे वाला corner है यहाँ पर charge रखा हुआ है तो बेटा, charge से चारों तरफ के लाइंस निकलेंगी बराबर तो मुझे एक Gaussian surface ड्रो करने पड़ेगी इस तरह की, कि इसको मैं कुछ बता सकूं अगर यही charge cube के अंदर होता अगर charge cube के अंदर होता तो बिल्कुल सीधा अंसर था हमारा क्या होता टोटल चार्ज टोटल चार्ज डिवाइड बाइपस निकलेंगी कटम कानी Q upon epsilon not यह रहा, C अंसर रहा था लेकिन चार्ज जो है cube के अंदर नहीं है cube के कोने पर रखा हुआ थोड़ा सा आप इसको imagine कीजिए मेरे पास दिखाने के लिए कुछ है नहीं otherwise मैं imagine करवा देता आपको अच्छे से चलिए इस box से मैं कोसिस करता हूँ मान लेजे यह आपका cube का एक कोना है इस black वाले को cube मान लेजे black वाला हिसा इतना सा तो चार्ज जो है बिटा इसके अंदर नहीं है इस कोने पर है यहां इस कोने पर रखा हुआ है चार्ज आपका ठीक है यहां तो जो flux है पूरा पूरा इसके अंदर नहीं हो रहा कुछ flux यहां से जा रहा हूँ कुछ यहां कुछ यहां कुछ यहां आपको यहां रख्खा हुआ है, तो मैं A-Q, यह चार्ज यहां पर रख्ख हुआ है। आपर इसको डखने के लिए, मैं A-Q यहां पर इसको डखने के लिए, मैं A-Q यहां सा ले आता हूँ. तो एक क्यूब में हापड लिया रहा है तो अब इधर जितना आपका फ्लक्स जाता उत्र उत्र ही उत्र से जाएगा अभी ढ़की नहीं है पॉइंट एक पॉइंट इसको ढ़कने के लिए इसके पीछे इस क्यूब के पीछे क्यूब रखूँगा मतलब इसके ज़स्ट पीछे जो कि मुझे दिखाई नहीं पड़ेगी इस वाली के ज़स्ट पीछे क्यूब रख रहे हैं सर अरे मैं कुछ ऐसी स्ट्रक्चर बनाना चाहरा हूँ जिससे बहुत सारी सिमिले स्ट्रक्चर हो जाएं टोटल फ्लक्स निकालनों उसका फिर उतना ही हिस्सा ही हो जाएगा समझ पा रहे हैं यार एक क्यूब यह इसका यहाला कॉर्णर इसको डख दिया मैंने एक और क्यूब से लागे इदर एप पुचुक इस वाले पीछे वाले कोर्णर पर एक को इदर से डख दें पोचुक इदर चार अब भी कोर्णर से जो उपर लाइट जा रहे है यह बज्ञानी बंध आठ क्यूब के बीच में इसको रगदूँ, चार नीचे रगदूँ, एक, दो, तीन, और चार, समझे में आ रिये, कुछ ऐसा सोचे, कमरा है, रूम है कोई, रूम का किसी कोड़ पर एक बल्ब आ है, उस बल्ब की जो रोज निकल लिए उसको पूरा ढखना, कोने पर है बिल करते हैं, उसमें आपने देख पर जो एक, एटम है, एक वन एटम इस शेरड़ भाई, एक क्या बोलते हैं, शायद उसको, ना, लैटिस या सेल, जो भी बोलते हैं, तो अगर एक एटम होता है, तो कितनी लोग से बल्ब करते हैं, तो ये, एक पीछे वाले दो इसके, चार और चार्ड उपर वाल है याद आया कुछ इस तरह कंसर्ट पढ़ते हैं आप सुलेड इस्टेट में आप सुलेड इस्टेट में है ठीक है तो बेटा इट इस शेर्ड बाई एट आठ लेटिस इसको सद इस तरह शेर कर दो बिलुकुल वैसा ही अब फ्लक्स जो है हमारे पास स्रेक्र एक बन गई है एक क्यमेजन केजिए चार्ज रखा हो एक क्यू इधर एक इदर कि यह तो बजलेड बिलूब हो शॉटर कोने बर रखा चाहिए यह तो आफ जो यह स्टुचर मैंने सोची है 8 क्यूब से बलकुल और न हम सेंद्र पूरी तरह से चार्य को चुखिया है मुझसे क्या पूछ रहा है एक क्यूब से कितना निकल रहा है आठो की आठो पूरा प्रॉपर शेयर कर रही है हां कि न यह पूरा का पूरा अगर मैं कहूं फ्लक्स की इस बिगर इस्ट्रॉक्चर यह 8 क्यूब स कितना हो जाएगा तो वन क्यूब से पूछा इसने तो एक क्यूब से कितना पास होगा कितना हो जाएगा Q upon Epsomote और 8 और जाए आपका अंसर आ गया B4 Bombay थोड़ा सा इसको imagine करना घर पर जाकर पीपल के पेड़ तेंचे बैठकर थोड़ा meditate करना समझने कोसित करना कि क्या कहानी है चलिए नेक्स कोश्चन में पर एंसे बाद ये कोश्चन में बटा आपके नीट 2011 और 10 में है पहले इस कोश्चन को देखे लगते है इसको देखे इसको भी छोड़ी फिलाल A charge Q is enclosed by a Gaussian spherical surface of radius R if the radius is doubled then the outward electric flux will be देखे बालक charge radius R के अंदर बनता है sphere के अंदर अब चाहे surface double ले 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 चार गुना ले ले चार्ज किस पर डिपेंड करता है flux गोस के अकोर्डिंग flux किस पर डिपेंड करता है charge upon epsilon not epsilon not constant है पूरा पूरा charge पर डिपेंड करता है क्या आपने charge change किया है आंसर नहीं charge is not change तो flux change होगा क्या आप radius कुछ भी बढ़ाते रही electric field change होगा flux change नहीं होगा remains same before bomb is the correct answer ठीक है इस question को देखते है question यह आपका तुसरू 10 का है कह रहा है square surface of side L meters ठीक है in a plane of the paper आपका plane of paper यह रहा इसमें रखता हुआ है ठीक है जी in a uniform electric field E acting along the same plane same plane जिस plane में आपका paper है इसी plane में आपका electric field ऐसे है जिस मेरे मुलिया है ऐसे है यह square भी इसी के दिना है at an angle theta at an angle theta with the horizontal side of the square ठीक है horizontal side कुण से square कि यह इसके साथ angle theta बना रहा अजला यह theta है का यह theta है ठीक है okay sir the electric flux linked with this square is इसमें बच्चे बहुत सारे गड़बड करेंगा सो चलिए अच्छा सर ने बताया था यह cost theta होता है sir तो इसका square यह L है इसके side तो E L square cost theta जो की गलत होगा जो की गलत होगा क्यों sir क्या गलबड़बड़ है सुने प्यार बच्चे में आपको क्या बता लिहांस याद कीजिए एरिया नहीं एरिया का वेक्टर लेना है और अगर यह सर्फेस आपकी जो सर्फेस आपको दिखाई पड़ रही है यह जो एरिया है इसका अंदर की तरफ होगा इदर बहार की तरफ या कहीं अंदर की तरफ हो किसी तरफ एकतर होगा इलेक्टर फिल्ड कैसा है इदर इलेक्टर फिल्ड और एरिया वेक्टर की बीच में अंदर की तरफ है यह बहार की तरा फिलेक्टर्फिल्ट इतर है this, this is the angle समझ बारा? इलेक्टर्फिल्ल लाइन से ऐसी है मेरे उलियों को माल दो, इलेक्टर्फिलल लाइन से ऐसी है area vector काईसा है? ऐसा कितना angle है? इलेक्टर्फिलल लाइन से और area vector के बीच में है what is the angle? आप कहोगे sir 90 degree cos 90 होता है 0 कहानी खत्तम समझे में आ गई e l square cos 90 answer 0 चेक है बिल्कुल सीधे सीधे straight forward हलका सा लोजी लगाती है आप question को उड़ा सकते हो इसे note down कीजिए फ़र बढ़ते है next question की तरफ देखो बारक ये 2007 माया question है और उदर वाला भी किसी एर में आया होगा 2004 में में रख्याल से है a hollow cylinder has a charge q koulomb within it if flux phi is the associated with the surface be the flux linked with the surface a will be a surface ये रही b ये रही करोड़ वाली और ये रही c तो हमें पता है जो total flux होता है total flux कितना होता है इसके अंदर charge क्यों है तो टोटल फ्लक्स कितना वक्यों पॉर इस सब्सक्राइब होता है ठीक है total flux ये और ये एक सलेंडर है तो दोनों एरिया बराबर होंगे और सी का ठीक है ओक्या सर्थ यहां से जो flux निकल रहा है b से इसने बता दिया है phi है तो जब बचा कुच हो वह से निकलेगा अब कर ना हो इससे flux 파ई निकल रहा है जो आपका सर्थेस सर्थके से बचा पूचह कितना हो जाएगा है ऐस थूद E ये इप्लस कितना होगा पका ये और और अ हो औरे तो टोटल तो flux through A कितना हो जाएगा? flux through A कितना हो जाएगा? इसका आध है, तो Q upon epsilon 0 minus 5 और multiply कर देजा आधे से. मतलब answer आपका A for Apple is the correct answer. ठीक है, second question देखते हैं, electric dipole has magnitude of its charge Q. electric dipole has का charge Q है, एक charge दूसरा minus Q होगा, and dipole moment P. It is placed in a uniform electric field E. ठीक है? If its dipole moment is along the dark snow electric field. यह आपका 2004 का है, मैं confirm कर लेता हूँ, कौन से एर का है? यह सटूसरान फोर का. तो जाट चार. यह वहला आप बहुत चोटे-मोटे चिंटू हो करते थे. एक साल के, दोसाल के. ओके. हाँ, तो बात करते हैं. इलक्टेंडी net force, आपको पता है, यूनिफोर्म एलेक्टर फिल्ड में, अगर डाइपल को प्लेस करते हो, तो net force 0 होता है. उप्शन A और B तो हो नहीं सकते है, C और D में बहुत कन्फूजन है. दूसरा कहा है, एड़ पोटेंशलाजी, पोटेंशलाजी का फॉर्मला होता है, अगर आप लोग को याद हो, होता है, माइनस का P e cos theta. माइनस का P e cos theta. अगर डाइपल अलोंग दी, इसी डाइस में जीदे लेक्टर फिल्ड अगल कितना होगा? 0. तो पोटेंशलाजी कितनी हो गई? पोटेंशलाजी का फिलाज यूसे ब्लोट कर देता हूँ, कभी दोनों से P e, आप समझो, ये P आपका डाइपल मोमेंट के बात कर रहा है, लेक्टर फिल्ड के बात कर रहा है, तो यहाँ पर मिनिमम होती है अलर्ची, तो आप का अंसर क्या है, इसके अंदर पोटेंशलाजी मिनिमम है, ठीक है, एस इस कलाइब, I think it's very clear to you, तो प्यारे बच्चो, आज की क्लास हम करेंगे यही पर end, आज के लिए, इस फाइन फॉर दी टूडे, इस फाइन फॉर टूडे, मिलेंगे नेक्स क्लास में, तब तक लिए अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए, और बिंदास रहे, किसे कोई डाउट हो, तो कमेंट करके आप उचे बता सकते हैं, इस इस जगजानी, साइनिंग ओफ,